जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सोल्जर ट्रेड्समैन का जो 28 मार्च में पेपर हुआ था राजपूत रेजिमेंट सेंटर फतेहगढ़ में। तो ये दोस्तों हमारे पास में सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास की जो भर्ती थी, राजपूत रेजिमेंट सेंटर में जो रिलेशन भर्ती थी, उसका ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है जिसकी पीडीएफ आज आपके सामने है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम इस पेपर का सेक्शन ए यानी कि जनरल नॉलेज का पार्ट कवर करेंगे और उसके बाद में हम इसका कल सेक्शन बी फिर उसके आगे के सेक्शन हम डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अगर चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन के बटन को प्रेस जरूर कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो सेट ए है दोस्तों ये और सेक्शन ए, ठीक है। तो राजपूत रेजिमेंटल सेंटर फतेहगढ़ का ये सोल्जर ट्रेड्समैन का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन, अफगानिस्तान की राजधानी कहाँ पर है? ठीक है, अफगानिस्तान की राजधानी कहाँ है? तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी काबुल। अफगानिस्तान की राजधानी कहाँ पर है? काबुल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Who is the present chief minister of Sikkim? Sikkim के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? काफी सिंपल क्वेश्चन है, अगर आप करंट अफेयर्स को थोड़ा सा भी पढ़ते होंगे तो आप इस क्वेश्चन को बिल्कुल सही करेंगे। तो जल्दी से दोस्तों अगर आपको इस क्वेश्चन पेपर में जितने भी क्वेश्चंस के आंसर आ रहे हैं उनको कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बता दिया करें, ठीक है। और लास्ट में सब लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे कि ये जो 15 क्वेश्चंस हैं इन 15 क्वेश्चंस में से आपके कितने जवाब सही थे। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी प्रेम सिंह तमांग, ठीक है। सिक्किम के जो वर्तमान में चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है दोस्तों प्रेम सिंह तमांग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एनी बेसेंट तथा लोकमान्य तिलक द्वारा चलाए गए आंदोलन का क्या नाम था? ठीक है, तो ऑप्शन है आपके भारत छोड़ो, रॉलेट एक्ट, होम रूल या फिर असहयोग आंदोलन, ठीक है। तो एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक दोनों के द्वारा जो चलाए गए थे आंदोलन थे उनका नाम क्या था? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन सी होम रूल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, तमिलनाडु का कौन सा शहर भारत का निटवेयर कैपिटल के नाम से प्रसिद्ध है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर जल्दी से दीजिए। तो चार नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए तिरुपुर, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट होगी कि अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो फिनिश होने के बाद में अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करें। क्वेश्चन नंबर फाइव है, लोहित नदी की सहायक नदी है। लोहित नदी की सहायक नदी कौन सी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सिंधु, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी या फिर गंगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन बी ब्रह्मपुत्र। लोहित नदी की जो सहायक नदी है वो है ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, गांधी सागर डैम, कोटा बांध तथा राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इस क्वेश्चन को मैंने अपने पिछली वीडियोज में काफ़ी बार कराया है और हमेशा मैं आपसे बोलता था कि ये जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में आ सकता है। देखिए 28 मार्च का ये ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है जिसको आप इस समय डिस्कस कर रहे हैं। जो मैंने कहा था वही हुआ, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गया, ठीक है। तो ऐसा नहीं है एक ही क्वेश्चन आया, काफ़ी क्वेश्चंस आपके पेपर में आए हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी चंबल नदी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलने से पहले दोस्तों आप सभी को बता दें, ये राजपूत रेजिमेंट का सोल्जर ट्रेड्समैन का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन पेपर और ये वीडियो दोनों ही पसंद आएंगे और आपको अपनी तैयारी को मापने में भी सहायता होगी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में रेलवे स्टेशन नहीं है? दोस्तों काफ़ी नया क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को मैंने भी कभी नहीं कराया था, लेकिन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अगर आप दिमाग लगाएंगे तो आप इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो बिना पढ़े भी दे सकते हैं। देखिए हिमाचल प्रदेश ठीक ठाक ही है, गोवा भी, उसके बाद में नागालैंड में भी रेलवे स्टेशन हैं, और ये है सिक्किम। सिक्किम जो है, सिक्किम में एक भी जो है वो रेलवे स्टेशन नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी सिक्किम, ठीक है। भारत का अकेला ऐसा राज्य है, सॉरी अकेला नहीं, मतलब इनमें से कह सकते हैं और भी राज्य ऐसे हैं, लेकिन इनमें से जो चारों राज्यों के नाम है इनमें से सिक्किम ऐसा अकेला राज्य है जिसमें कोई भी रेलवे स्टेशन नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, who was the first Indian actress to receive the Padma Shri award? कौन सी प्रथम भारतीय अभिनेत्री है जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी नरगिस दत्त, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, which is the highest plateau in India? Bharat का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार मैंने अपने पेपर में, अपनी पुरानी वीडियोस में इस क्वेश्चन को आपको कराया है। तो भारत का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है ऑप्शन ए दक्कन का पठार, ठीक है। भारत का जो सबसे ऊंचा पठार है वो दक्कन का पठार है।
क्वेश्चन नंबर दस है, गांधी जी ने करो या मरो का नारा कौन से आंदोलन में दिया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार मैंने आपको इस क्वेश्चन को रिपीट कराया अपनी पिछले वीडियोस में। तो गांधी जी ने करो या मरो का नारा कब दिया था? इन्होंने दिया था दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन के समय। और भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? उन्नीस सौ बयालीस में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ चलने से पहले दोस्तों आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि हम आपके लिए बहुत मेहनत से इन ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ फाइल लेकर आते हैं, जो कि आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं पर नहीं मिलेगी। आपने ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर के फोटोज़ बहुत देखे होंगे जिनके ऊपर जो जनता है, क्रिएटर्स हैं, वो वीडियोज़ बनाते हैं, लेकिन आपको पीडीएफ फाइल कहीं नहीं मिलेगी। ठीक है, पीडीएफ फाइल आपको केवल मैं ला के देता हूँ, पूरे यूट्यूब पे मैं गारंटी देता हूँ, अगर आपको किसी भी ओरिजिनल पेपर की एक भी चैनल ऐसा मिल जाए जिसने पीडीएफ फाइल से आपके लिए क्वेश्चन पेपर हल कराया है तो आप मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। ठीक है, मैं गारंटी देता हूँ इस बात की। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह है आपका, रबड़ की वल्कनीकरण के लिए रबड़ में क्या मिलाया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, रबड़ की वल्कनीकरण के लिए रबड़ में क्या मिलाया जाता है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर होगा ऑप्शन ए सल्फर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह है आपका, what is the minimum age required to be the president of India? Bharat का राष्ट्रपति बनने के लिए कितनी न्यूनतम आयु होनी चाहिए? ठीक है, तो भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए दोस्तों जो न्यूनतम आयु है वो होनी चाहिए आपकी पैंतीस वर्ष। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी पैंतीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, Question number thirteen, which of the following disease is not caused due to mosquito bite? ठीक है, इनमें से कौन सी बीमारी मच्छर के काटने से नहीं होती है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। तो चिकनगुनिया, डेंगू और जीका फीवर तीनों के तीनों जो है वो मच्छर के काटने से होते हैं। केवल एक बचा इसमें जो है वो जॉन्डिस, जॉन्डिस जो है वो मच्छर के काटने से नहीं होती है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही answer option B jaundice. Question number fourteen है, देश में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? भाभा परमाणु अनुसंधान संस्थान केंद्र जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी ट्राम्बे। इस क्वेश्चन को भी मैंने काफ़ी बार अपने क्वेश्चन में, अपनी वीडियोस में रिपीट कराया है। तो देख सकते हैं आप, कम से कम पाँच क्वेश्चन, पंद्रह में से पाँच क्वेश्चन मेरे जो मैं बता चुका हूँ आपको आएंगे वो आ चुके हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं आप हमारे चैनल को, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि सब्सक्राइब कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के गुरु कौन थे?
तो गौतम बुद्ध के गुरु थे दोस्तों यहाँ पे आलार कलाम, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी। तो ये थे दोस्तों फिफ्टीन क्वेश्चंस जो कि सोल्जर ट्रेड्समैन राजपूत रेजिमेंट का जो था ऑप्शन। अभी इस इस पेपर का सेक्शन बी जो है, जिसमें ट्रेड्समैन में दोस्तों क्या होता है कि रीजनिंग आती है सेक्शन बी में, ठीक है। तो जो रीजनिंग की वीडियो है वो आपको कल मिलेगी। तो तब तक के लिए आपके लिए बस इतना ही। कमेंट करके जरूर बताना कि आपके कितने पेपर जो क्वेश्चन थे इसमें से पंद्रह में से सही थे। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।